गुड मॉर्णिंग आज के इस लेक्षर में हम लोग क्वालिटिक एक्वेस्टन के रूट की नेचर के बारे में पड़ेंगे फिर इससे रिलेटेट क्वेस्टन को हम लोग सोल करेंगे ठीके तो मारा टोपिक आज कहा है नेचर आप दा रूट्स आफ एक्वालिटिक एक्वालिटीक एक्वेस्टन होता है और हमारा एक के बेलू जो होगा इसमें 0 नहीं होगा और यहां से लोग दि निकालते हैं एक्वेस्टन है और यहां से हमारा अलफा हो जाएगा minus b plus root d by 2a और beta हो जाएगा minus b minus root d by 2a ठीके तो अगर d निकालेंगे तो इसमें हमारा 3 case आएगा d हमारा greater than 0 आशकता है positive आशकता है d हमारा is equal to 0 आशकता है और d हमारा less than 0 आशकता है negative आशकता है हम लोग किसी भी equation का d निकालेंगे तो आशकता है तो आशकता है या तो d हमारा positive हो सकता है या negative हो सकता है या 0 हो सकता है तीनों case में root हम लोग कैसे निकालेंगे उसको देखते हैं case first है when d greater than 0 d हमारा जाब positive आशकता है तो in this case the roots are real and distinct इस case में हमारा root क्या होगा real होगा और unequal होगा ठीके distinct होगा these roots are given by अब इसको हम लोग इस दोनों formula से निकाल लेंगे एक alpha निकाल लेंगे minus b plus root d by 2a और beta निकाल लेंगे हम लो minus b minus root d by 2a से ठीके इस दोनों formula के यूज़ करके हम लोग पहले भी question solve कर चुके है second case है जब d हमारा 0 के equal हो जाए when d is equal to 0 तो in this case the roots are real and equal इस case में क्या होगा हमारा root real होगा और equal होगा और दोनों equal root जो है इच root के होज़ागा minus b by 2a जब d हमारा 0 के equal होज़ागा तो आप हम लोग formula यूज़ करेंगे minus b by 2a और third case हमारा है जब d less than 0 होज़ाए d के value negative होज़ाए तो in this case roots are imaginary इस case में क्या होगा root हमारा real नहीं होगा imaginary होज़ागा and we said that the given equation has no real roots अब हम लोग कर सकते हैं कि यहाँ पे जो equation दियावा है उसका कोई real root नहीं होगा तो नहीं होगा तो find नहीं करेंगा उसको हम लोग अब इसको यहाँ पे एक table में पूरा summary दे दिया है कि value of d d greater than 0 होगा तो इसका nature of roots जोगा न real और unequal होज़ागा और roots तो निकालेंगे तो minus b plus minus root d by 2a means alpha मार होज़ागा minus b plus root d by 2a और beta होज़ागा minus b minus root d by 2a उस तरह से अब d 0 होज़ागा तो यहाँ पे जो nature of roots होगा हमारा real और equal होज़ागा और each root होज़ागा minus b by 2a ठीके और d जब less than 0 होगा तो यहाँ पे no real roots होगा और यहाँ पे हम लोग roots find नहीं कर पाएंगे यह none होज़ागा तो यह nature of roots जोए न है इसको आप लोग अच्छे से समझ गयोंगे और इस पे बहुत सरा question आपका अब solve भोगा ठीके board exam में भी इससे related question पूछता है अब हम लोग exercise 4.4 के questions को solve करते हैं इसका first question दिया हुआ है find the nature of the roots of the following quadratic equations if their real roots exist find them अब इस question में जो quadratic equation दिया हुआ है उसके root का nature find करना है अगर वो real है तो उसको find भी करना है means उस root को निकालना भी है first question इसमें दिया हुआ है 2x square minus 3x plus 5 equal 0 अब इस equation कम लो quadratic equation का जो general form x square plus bx plus c equal 0 होता है उससे compare करेंगे तो यहां से हमार a का value क्या हो जागा 2, b का value हो जागा minus 3 और c का value हो जागा 5 तो अब यहां से निकालेंगे d therefore d कितना हो जागा हमारा b square minus 4 c discriminant हो जागा हमारा तो b का value minus 3 है तो इसका square कर देंगे और minus 4 a, a कितना है 2 और c कितना है 5 ठीके अब इसको हमारो multiply कर देंगे तो यहां जागा हमारा 40 minus 3 का square 9 हो गया जब d less than 0 आगया so the given equation has no real roots तो यहां पर इस equation का कोई real root नहीं होगा तो इसको हमारो find नहीं करेंगे इस equation का real root होगा उसको find करना है तो first question हमारा solve होगा यहीं पर ठीके, d negative आगया तो इसको हमारो जोड़ देंगे second question हमारो दियावा है 3x square minus 4 root 3x plus 4 equal 0 d square minus 4 x c से तो b के value मारा दिया है minus 4 root 3 उसका square करेंगे minus 4 into a 1 into 3a और c के value 4 है इसको multiply करेंगे minus 4 root 3 के square हमारो करेंगे तो यहाँ जागा 48 अफि इसको multiply करेंगे 434 को दिया जागा 48 तो 48 minus 48 0 आगया अब यहाँ पर d के value हमारा 0 आगया तो अभी जाश्टर में देखे थे जब d 0 हो जाएगा तो सोधा की वेन equation है real and equal roots तो यहाँ पर क्या होगा real root होगा और equal root भी होगा अब real root होगा तो इसको find भी करना है कि कौन सा root होगा तो यहाँ पर h root जोगा minus b by 2a हो जागा और b का value क्या है minus 4 root 3 है तो यह से पहले minus कर देंगे minus b by 2a और a का value हमारा 3 है तो यह हमारा हो जागा यहाँ से अब 2 से 4 कमला cancel कर देंगे 2 times तो यह हमारा जागा 2 root 3 by 3 ठीक है तो यह दोनो root equal होगा तो एक root find कर लिए दूसरा इसी के equal होगा तो यह लिखेंगे hence 2 root 3 by 3 and 2 root 3 by 3 are the roots of given equation जो equation दिया है उसका दोनो root यह होगा इसका third question भी है उसको solve की जाएगा उसमें d greater than जिरूआ जाएगा तो आपे हम लोग alpha beta से उसका root find कर लेंगे तो फर्स्ट में 3 question दिया है फर्स्ट question में आपका d less than जिरूआ जाएगा second question में d is equal to जिरूआ जाएगा और third question में d greater than जिरूआ जाएगा ठीके तो नेचर आफ रूट आप लोग अच्छे समाझ गया होगे अब next question अब लो next lecture में करेंगे आज के लिए इतना ही thank you have a nice day